नमस्कार दोस्तों, Easy Naukri यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, delhi police ने कोरोना काल में एक युवाओं युवाओं के लिए सुखद खबर दी है कि वो इस साल 5846 युवाओं की भर्ती करेगा, 18 से 25 साल तक के युवाओं की, और केवल उन्हें 12वीं पास होना ज़रूरी है। परीक्षा इसी साल होगी 27 नवंबर से 14 दिसंबर के बीच। पूरे देश में एसएससी के जहाँ सेंटर्स पड़ते हैं वहाँ पर यह परीक्षा होगी। दोस्तों, इस परीक्षा में फॉर्म भरने की अंतिम तिथि रखी गई है 7 सितंबर 2020। तो ये नोटिफिकेशन आपको S S C dot N I C dot in पर उपलब्ध होगा। 1/8/2020 से ये नोटिफिकेशन आपको उपलब्ध होगा। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिए ये भर्ती है। देखिए, 1/8/2020 से 7/9/2020 के बीच आप फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। और इसके अलावा जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा वो 27/11 से 14/12/2020 के मध्य होगा। बाकी जो नोटिफिकेशन है उसमें साफ-साफ लिखा गया है कि सबसे पहले कंप्यूटर CBE यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, उसके बाद फिजिकल एग्ज़ाम होगा। लेकिन सबसे पहले हमें तैयारी करनी है कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम की, क्योंकि जब तक हम कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम पास नहीं करेंगे तो फिजिकल एग्ज़ाम कैसे उत्तीर्ण कर लेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इस नोटिफिकेशन में आपको कंप्यूटर एग्ज़ाम के बारे में बताऊंगा, पूरा सिलेबस भी बताऊंगा क्या-क्या सिलेबस है। तो दोस्तों, एसेंशियल क्वालिफिकेशन 10+2 रखा गया है, लेकिन अगर कोई delhi police में कार्यरत है पर्सन तो उसके पुत्र या पुत्री के लिए 11वीं पास ही इसमें रखी गई है, यानी कि एक साल का 12वीं उन्हें करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, स्कीम जो है वो एग्ज़ाम की सिंपल है। पहले कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, फिजिकल मेजरमेंट होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद उत्तीर्ण कर दिया जाएगा। लेकिन कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम जो होगा वो 100 क्वेश्चन का होगा, 100 मार्क्स का होगा और ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। केवल 90 मिनट का आपको समय मिलेगा। 4 पार्ट होंगे, general knowledge, current affair, reasoning, numerical ability और कंप्यूटर फंडामेंटल, जहाँ M S Excel, M S Word और डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। Number of question general awareness के या जनरल नॉलेज के वो होंगे पचास, पचास नंबर के, रीजनिंग के पच्चीस, पच्चीस नंबर के, न्यूमेरिकल एबिलिटी के पंद्रह, पंद्रह नंबर के और कंप्यूटर से रिलेटेड 10 क्वेश्चन 10 नंबर के। 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन पूरे करने हैं। 0.25 नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी और अब हर परीक्षाओं में नेगेटिव मार्किंग है, तो इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। जो delhi police में जो आपकी नौकरी लगेगी, जब आप उत्तीर्ण कर लेंगे सारे part, physical, computer based exam, medical, तो 21,700 आपका बेसिक पे होगा और धीरे धीरे ये मैक्सिमम 69,100 तक पहुंच जाता है। ये वैकेंसीज जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो इस तरह से हैं। अनरिजर्व की सोलह सौ इक्यासी, ई डब्ल्यू एस तीन सौ तैंतालीस, ओ बी सी छः सौ बासठ, एस सी पाँच सौ नब्बे, एस टी एक सौ सत्तावन, यानी कि चौंतीस सौ तैंतीस भर्ती ये मेल के लिए हैं और बाकी जो भर्ती हैं वो हैं फीमेल के लिए। ठीक है, देखिए फीमेल के लिए, और बाकी कुछ आरक्षित कोटा है वो ये है। तो दोस्तों, इसके अलावा जो एज लिमिट है वो मैंने आपको बता ही दिया था पहले भी, 18 से 25 साल एज लिमिट मांगी गई है 1/7/2020 को, यानी कि 2/7/1995 से पहले वो व्यक्ति पैदा ना हुआ हो और 1/7/2002 के बाद वो व्यक्ति पैदा ना हुआ। बाकी रिजर्वेशन जैसा मिलता है वो उस तरह से है। वहीं सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में जनरल नॉलेज में वही क्वेश्चन जो कि delhi police में पूछे जाते हैं, history, geography, culture, Indian economy, general polity, इसके अलावा करंट अफेयर के विषय जो पिछले छः महीने के जो करंट अफेयर है बेसिकली उन्हीं में से पूछे जाते हैं। वहीं रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में जो भी आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उससे रिलेटेड रीजनिंग आएगी। Visualisation, visual memory, discrimination, relationship concept, arithmetical reason, figural classification, arithmetic number, इस तरह की नॉन वर्बल सीरीज जो बिल्कुल रीजनिंग सिंपल वाली है वही आएगी। आप पुराने पेपर्स delhi police के देख सकते हैं। वहीं न्यूमेरिकल एबिलिटी में भी whole number, decimal, fraction, average, interest, profit loss, S I C I, ये सभी तरह के चीज़ें रहेंगी। वही कंप्यूटर में पूरा जो डी सी ए, अगर हम बेसिक कंप्यूटर की बात करें तो बेसिक कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जहाँ M S Word, M S Excel, W W dot, web browser, H T T P से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों बहुत ही ईजी पेपर होगा और आपको मेहनत करनी है क्योंकि अब परीक्षा मात्र तीन महीने बाद है। तो दोस्तों आज ही से जुट जाएं, पहले फॉर्म भरें और उसके बाद परीक्षा की तैयारी करें। हम लगातार आपका Easy Naukri के ज़रिए सहयोग देते रहेंगे जिससे आप इस परीक्षा को पास करें। बहुत बहुत धन्यवाद।